Hello friends, welcome to my YouTube channel Extrinsic Coaching. तो बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे डाउट पूछे हैं मेरा लास्ट वीडियो अपलोड होने के बाद जो मैंने ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म पे रखा था epfo higher pension के रिगार्डिंग। सो उसमें से ये चार पॉइंट है जो किसी को क्लियर नहीं हो रहे हैं, तो उसके डाउट्स मैं आज सॉल्व करने वाला हूँ इस वीडियो में। और भी क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं ये चार पॉइंट पे, ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा। और भी बहुत सारे डाउट्स बहुत सारे लोगों ने पूछे हैं, तो मैं उसको भी आज इस वीडियो में सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। तो अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने मैक्सिमम फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलना फ्रेंड्स। तो सबसे पहले जो यहाँ पे ये चार जो ऑप्शन है उसमें तो बहुत सारे डाउट है ही, तो उसके बारे में तो हम बात करेंगे ही करेंगे। और भी कुछ डाउट है उसके बारे में पहले बात कर लेते हैं। सबसे पहला डाउट जो सब लोगों ने पूछा हुआ है कि सर एप्लीकेशन जो नंबर है वो जनरेट नहीं हो रहा है, मैं काफ़ी बार सबमिट दे रहा हूँ तो काफ़ी बार I agree का ऑप्शन ही नहीं आ रहा है। तो देखो ये सारे जो डाउट्स है इसका एक ही आंसर है कि ये epfo का जो साइट है ये काफ़ी बार लोड होता है और काफ़ी बार गलत डेटा भी दिखा देता है। तो यहाँ पे जो है आपको पेशेंस से काम लेना है। अभी आपके पास दो और महीने का टाइम है, आज नहीं हो रहा है तो कल फिर से ट्राई करो, हो जाएगा। दूसरा डाउट काफ़ी लोग पूछ रहे हैं कि सर नेम मिसमैच आ रहा है तो क्या करना होगा। तो देखिए आपका आधार कार्ड का नाम और आपका epfo के वेबसाइट पे जो नाम होगा, मतलब आपकी पासबुक पे जो नाम होगा वो दोनों सेम नहीं होगा तो भी आपका जो है वो आगे एप्लीकेशन जो है वो फिल नहीं कर पाओगे। तो ये दोनों सेम होना चाहिए। तीसरा डाउट काफ़ी लोग बोल रहे हैं कि सर हम सारी डिटेल सही डाल रहे हैं फिर भी डेटा एरर शो कर रहा है। तो देखिए ये सारी चीज़ें जो है ये epfo की साइट पे होती है। मैं आपको बता दूं, मैं रेगुलरली हर एक महीने पासबुक डाउनलोड करता हूं मेरा epfo का। तो जनरली एक बार में कभी आज तक हुआ ही नहीं है, चार पांच बार ट्राई करो तभी होता है। वहाँ तो लोड कम होता है और यहाँ पे तो बहुत ज़्यादा लोड है क्योंकि थाउजेंड्स ऑफ एप्लीकेंट जो है वो एक साथ अप्लाई कर रहे हैं। तो इतना बढ़िया सर्वर epfo का साइट का नहीं है, इसीलिए काफ़ी बार वहाँ से टेक्निकल एरर आ जाता है। तो वहाँ पे आपको घबराना नहीं है, अभी तो आपके पास बहुत टाइम है। लास्ट डेट का वेट हालांकि आपको नहीं करना है, लेकिन एक दो दिन बाद या एक हफ्ते बाद आप ट्राई करोगे तो ये जो भी छोटी मोटी टेक्निकल एरर्स है ये सॉल्व हो जाएगी। और फिर भी नहीं हो रही है तो आप कौन सा epfo ऑफिस में जो है वो कांटेक्ट कर सकते हो, या तो यहाँ मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हो कि सर अभी भी हमें ये प्रॉब्लम जो है वो आ रहा है। तो चलिए हम उसके बाद बात करते हैं कि यहाँ पे आपको क्या जो है वो अटैच करना है। तो सबसे पहला मैंने बताया था, जो मैंने आपको लास्ट वीडियो डिटेल में लाइव बताया था पूरा कि कैसे फॉर्म फिल करना है, वन बाय वन स्टेप मैंने डाल के आपको बताया था। वहाँ पे सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन जो और सबसे ज़्यादा क्वेरी जो मुझे आ रही है वो इसी चार पॉइंट के बारे में आ रही है कि सर इसका क्या करें। तो इसके बारे में मैंने कॉन्सर्न epf ऑफिसर से बात किया है और उसके बाद मैं ऑथेंटिकेट न्यूज़ आपको दे रहा हूँ। देखिए आज तक मैंने जितना भी वीडियो बनाया है epfo के बारे में, एक भी बात आपको कुछ भी गलत नहीं बताई है, मैं पूरा उसको प्रमाणित करता हूं कि ये सही है, उसके बाद ही मैं आपको बताता हूं। तो यहाँ पे जो है सबसे पहला जो ऑप्शन है उसकी बात करते हैं। तो यहाँ पे ये ऑप्शन उसी के लिए है जो उसने फर्स्ट जून 2001 से पहले ज्वाइन किया था। Applicable only if the date of joining is prior to first June 2001। देखिए काफ़ी लोग सर हमें यही पूछ रहे, ये भी पूछ रहे हैं कि सर हमने 1996 में ज्वाइन किया था और अभी भी हमारा जॉब कंटिन्यू है, या तो 2023 में रिटायर होंगे, तो ये पहला ऑप्शन चूज करना है कि दूसरा ऑप्शन चूज करना है। तो इन केस में आपको पहला ऑप्शन चूज करना है, यहाँ पे यस they देना है। बाकी का जो भी है मतलब 2001 के बाद जिसने जॉब ज्वाइन किया है और 2014 के बाद जिसका जॉब कंटिन्यू है वही लोग तो एलिजिबल होंगे। तो वहाँ पे सेकेंड ऑप्शन जो है यहाँ पे आपको यस देना है। और यहाँ पे देखिए सबसे बड़ा डाउट ये है कि please attach permission under para 26(6 of the EPF scheme, only PDF file size of 250 KB is allowed. तो देखिए यहाँ पे जो है आपको पैरा 26(6 ऑफ EPF स्कीम क्या कहता है पहले ये जानना होगा। मैंने एक पिछले वीडियो में कवर किया था कि ये पैरा 26(6 क्या कहता है कि आप जो कंट्रीब्यूट कर रहे हो epf को, वो अपनी एक्चुअल सेलिंग लिमिट जो है 6500 की या तो 15,000 की 2014 के बाद उसके ऊपर, मतलब आपका जो एक्चुअल सैलरी बन रहा है, मतलब जो बेसिक प्लस डीए बन रहा है उस पर आप कंट्रीब्यूट कर रहे हो और उसका आपको प्रूफ देना है जो आपने परमिशन लिया है कि मैं एक्चुअल वेज पे जो है वो मेरा कंट्रीब्यूशन जो है epf का कंट्रीब्यूशन वो करूंगा। तो अब यहाँ पे इस केस में क्या होगा, देखिए आपको जो है आपके एम्प्लॉयर को पूछना पड़ेगा कि आपने जो परमिशन लिया है जिस पे आपका बेसिक प्लस डीए पे आपका जो है epf कंट्रीब्यूशन हो रहा है आपके एम्प्लॉयर का, आपका भी और आपके एम्प्लॉयर का भी, तो उसका परमिशन लिया होगा epfo से आपके एम्प्लॉयर ने, तो वो जो परमिशन है वो आपको आपके एम्प्लॉयर से वो प्रूफ लेना पड़ेगा। और इसके लिए आपके आपको एम्प्लॉयर को पूछना है, अगर आप रिटायर्ड हो चुके हो तो आपका जो भी लास्ट एम्प्लॉयर रहा हो उसको कांटेक्ट करके ये परमिशन लेना है। क्योंकि होता क्या है देखिए मैं आपको बताता हूँ। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि कोई गवर्नमेंट पीएसयू का एम्प्लॉय है तो उसके केस में क्या हुआ होगा, उसने तो सारे फॉर्म फिल करके वो ज्वाइन हो गया होगा, उसको पता भी नहीं होगा कि ये परमिशन उसने दिया है कि नहीं दिया है, लेकिन आपके एम्प्लॉयर ने आपके लिए परमिशन लिया होगा जिसका प्रूफ आपको यहाँ पे अपलोड करना है। तो इसके लिए आपको आपके एम्प्लॉयर को कांटेक्ट करना पड़ेगा, जो लोग रिटायर्ड हो चुके हैं उसको उसके लास्ट एम्प्लॉयर को कांटेक्ट करना पड़ेगा। इसीलिए इसको कहते हैं ज्वाइंट एप्लीकेशन फॉर्म। ज्वाइंट मतलब एम्प्लॉई प्लस एम्प्लॉयर दोनों मिलके एप्लीकेशन फॉर्म भरेंगे तभी होगा। सिर्फ और सिर्फ एम्प्लॉय जो है ये नहीं कर सकता है, यहाँ पे एम्प्लॉयर का ज्वाइंट कंट्रीब्यूशन होना ज़रूरी है और इसीलिए नाम दिया है ज्वाइंट एप्लीकेशन फॉर्म। तो इसके लिए, ये प्रूफ के लिए आपको आपके एम्प्लॉयर से कांटेक्ट करना है। उसके बाद दूसरा जो है उसकी हम बात करते हैं, whether member wants to accumulation available in his her PF account for payment of due contribution of this option. तो देखिए यहाँ पे आपको यस ही देना है, क्योंकि आपको जो भी अकाउंट आपने विड्रॉ किया हुआ है या तो आप रिटायर्ड होने के बाद आपने उठा लिया है वो अमाउंट, तो आपको इंटरेस्ट के साथ वापस करना पड़ेगा। कितना करना पड़ेगा, यहाँ पे आपको एक अमाउंट डालना है, मतलब जितना भी आपने विड्रॉ किया है। और देखिए इसका कैलकुलेशन भी आगे आएगा, तो यहाँ पे वो अमाउंट आपको डालना है और उसके साथ आपको पासबुक जो है वो अपलोड करना है। पासबुक कैसे डाउनलोड करना है तो उसके बहुत ही सिंपल स्टेप्स है। आप epfo मेंबर पोर्टल पे जाइए, अपना यूएएन नंबर पासवर्ड डालिए और वहाँ पे आपको जो है पासबुक मिल जाएगा। तो ये तो बहुत सिंपल है। यहाँ पे आपका अकाउंट स्लिप में अगर वो डेटा शो हो रहा है तो अकाउंट स्लिप अपलोड कीजिए, या तो आपका पासबुक जो है वो आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। अब कंफ्यूजन और है लास्ट पॉइंट में कि whether member is giving undertaking to deposit the contribution along with the interest due till date of the payment through his last employer. तो यहाँ पे जो है आपको अंडरटेकिंग जो है आपके एम्प्लॉयर के साथ ये अपलोड करना है। अंडरटेकिंग क्या है, कैसा होता है, मैं आपको एक लाइव एग्जांपल के साथ दिखाता हूँ। मेरे पास जो है बीएसएनएल का एम्प्लॉय का अंडरटेकिंग जो है वो है, वो मैं आपको दिखाता हूँ वो कैसा होता है। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे जो है अंडरटेकिंग है पूरा, उसमें अगर मैं स्टार्ट करूँ, देखिए डिक्लेरेशन एम्प्लॉय और एक्स एम्प्लॉय है, तो देखिए ये अंडरटेकिंग है, यहाँ पे आप साइन करके दे रहे हो, मतलब आप ये बात को मान रहे हो कि आप जो है वो जो भी पैसा आपने उठाया है, जो भी ड्यूज आपके है वो, वो ब्याज सहित मतलब इंटरेस्ट के साथ आप जमा कर दोगे। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है मैं आपको पढ़ के बताता हूँ। It is certified that immediately after joining a BSNL I had been contributing towards the PF on my actual salary और wages equal amount use for the contribute my PF of the employer also provided another para 26(6 of the EPF scheme 1952। देखिए यहाँ पे actual salary according to para 26(6 आप जो है अमाउंट कंट्रीब्यूट कर रहे थे, इसका भी प्रूफ आ जाएगा। It is the further certified that the amount at 8.33% of the statutory ceiling amount means 15,000 earlier 5,000 और 6,500 जो था out of the employer contribution had been remitted every month towards the EPS scheme 1995 since 16th November 1995 और date of ज्वाइनिंग whichever is later. मतलब अगर आप 95 से पहले ज्वाइन हुए थे तो आप एक्चुअल सैलरी पे कंट्रीब्यूट कर रहे थे और उसके बाद अगर आप ज्वाइन हुए हो तो उसके बाद आप एक्चुअल सैलरी पे कंट्रीब्यूट कर रहे हो और eps में भी आप कंट्रीब्यूट कर रहे हो। I do hereby opt for diverting 8.33% Percent of the my actual salary wages out of the employer contribution towards the pension fund. मतलब आपका जो 8.33% एक्चुअल सैलरी का जो है एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन वो अब eps फंड में चला जाएगा, मतलब पेंशन फंड में चला जाएगा, वो अब आपको नहीं मिलेगा, वो डाइवर्ट हो जाएगा जिसमें आपको पेंशन मिलना है एक्चुअल में। From the date of ज्वाइनिंग of the EPS 95 till my attaining age of 58 year, मतलब जब से आपका डेट ऑफ ज्वाइनिंग है तब से अटेनिंग एज ऑफ 50 ईयर तक जितना भी 8.33% एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन होगा ये आपको अगर आपने उठा लिया है तो वापस देना है, और अगर आपने उठाया नहीं है तो तब तक 58 ईयर की एज तक आपका कटता रहेगा। और देखिए इसके लिए डिक्लेरेशन के लिए यहाँ पे दो पॉइंट है, tick which ever is applicable यहाँ पे लिखा हुआ है। तो पहला जो है वो रिटायर्ड एम्प्लॉय के लिए है, since I have already withdrawn entire PF on my retirement, VRS और resignation, I am ready to pay the differential amount that I had taken withdraw after my retirement. जो भी डिफरेंशियल अमाउंट होगा वो मैं पे कर दूंगा यहाँ पे। माई एग्जिट आफ्टर रिटायरमेंट, अगर आप रिटायर्ड हो चुके हो तो इस पॉइंट में टिक करना होता है। और अगर आप अभी जॉब कर रहे हो तो देखिए यहाँ पे दूसरा पॉइंट में टिक करना है, in case my provident fund amount employer portion became short on account of non refundable advance, I am ready to pay the differential amount that I have taken withdrawn. अगर आपने कोई पैसा उठाया है, विड्रॉ किया है, तो डिफरेंशियल अमाउंट जो भी होगा वो आप पे करोगे। यहाँ पे आप डिक्लेयर कर रहे हो, इसका मतलब आप टिक कर रहे हो कि आप वो अमाउंट दे दोगे। Thus making me eligible for drawing the pension on the basis of average of last 60 months salary wages as pensionable salary I based on my actual salary instead of being based on the statutory limit. मतलब अब एक्चुअल सैलरी पे जो है आपको पेंशन मिलेगा, अब लिमिट पे पेंशन नहीं मिलेगा। ये फॉर्म जो है ये डिक्लेरेशन फॉर्म आपको फिल करना है। यहाँ पे आपको बाद में डेट डालना है। I am retiring on attaining age of 58 year for the EPS 95 scheme और फर्स्ट सितंबर 2014 के बाद, मतलब कौन सी डेट पे आप रिटायर हो रहे हो यहाँ पे डालना है, क्योंकि फर्स्ट सितंबर 2014 के बाद अगर आप रिटायर हो रहे हो तभी आप इस स्कीम में एलिजिबल हो, अदरवाइज एलिजिबल नहीं हो। आई ऑल्सो अंडरटेकिंग, देखिए अंडरटेकिंग फॉर्म है that if any other legal formalities required in this regard I am ready to do accordingly. और यहाँ पे जो भी place, date, signature, name, address जो भी है वो डालना है। तो ये है ज्वाइंट एप्लीकेशन फॉर्म जहाँ पे आपका एम्प्लॉय मतलब आपको भी साइन करना है, जहाँ पे आपका एम्प्लॉयर साइन करके epfo को सेंड करेगा। और ये जो पीडीएफ फाइल जो मैं आपको अभी दिखा रहा हूँ, यही पीडीएफ फाइल आपको यहाँ पे लास्ट जो फोर्थ पॉइंट है, please upload relevant documentary proof, यहाँ पे आपको अपलोड करना है। तो ये जो दोनों डॉक्यूमेंट है, जो ऑप्शन 2 या 1 में या तो ऑप्शन 4 में चाहिए, ये दोनों डॉक्यूमेंट आपको आपके एम्प्लॉयर से या तो लास्ट एम्प्लॉयर रिटायरमेंट हो चुके हो तो जो भी आपका लास्ट एम्प्लॉयर है उसी के पास से मिलेंगे, तो उसको कॉन्टेक्ट आपको करना ही करना पड़ेगा। वहां से ही आप देखो ज्वाइंट एप्लीकेशन का मतलब यही होता है कि एम्प्लॉय प्लस एम्प्लॉयर जो है वो दोनों ही एप्लीकेशन फिल कर रहे हैं, इसका मतलब ये हुआ। तो यहाँ पे ज्वाइंट ऑप्शन फॉर्म फिल करने का मतलब यही है कि आप सब में टिक कर रहे हो। देखिए चार में से तीन में तो यस देना ही देना है आपको, फर्स्ट और टू में से आइदर और है, आप जो भी ज्वाइन किए हो उसके मुताबिक इन दोनों में तो यस देना ही देना है। इन दोनों में से एक में आपने नो दिया, इसका मतलब डायरेक्टली ये हो जाएगा कि आप जो है वो Higher Pension के लिए आइदर एलिजिबल ही नहीं हो या तो आपको Higher Pension मिलेगा ही नहीं। तो डॉक्यूमेंट जो भी अपलोड करना है मैंने आपको बता दिए, और कुछ भी आपको इस डॉक्यूमेंट फिलिंग के रिगार्डिंग या तो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिलिंग के रिगार्डिंग कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, बेझिझक मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछिए। बहुत ही जल्द से जल्द मैं आपको रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। आपके मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो मैक्सिमम लाइक्स कीजिए फ्रेंड्स, यूट्यूब पे मैक्सिमम शेयर कीजिए। मैं आपके लिए ये सारे एफर्ट कर रहा हूँ सिर्फ और सिर्फ आपको हेल्प करने के लिए। जितना मैक्सिमम हेल्प पॉसिबल है मैं आपको करने की कोशिश करूंगा। तो आप जो भी डाउट है आप मुझे पूछ सकते हो। देखिए इसके रिगार्डिंग मुझे क्लैरिटी लेने के लिए पिछले दो दिन से मैं कंटिन्यूअस ट्राई कर रहा था कांटेक्ट करने की, आज कांटेक्ट हो पाया है और जैसे ही कांटेक्ट हुआ और मुझे क्लैरिटी मिली मैंने तुरंत ही आपको बता दिया। अपने मैक्सिमम फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलना फ्रेंड्स, बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। और अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends.